Hello my dear, R K simple classes में आपका वेलकम है। आज इंग्लिश की वोकैब की क्लास है और इसमें लॉजी जो Suffix लगाया जाता है, logy, L O G Y, जिसका मतलब होता है स्टडी, वर्ड या साइंस। ये जहां भी लग जाएगा उसका मतलब उस चीज को स्टडी करना होता है, वो साइंस होता है। लॉजी में अध्ययन शास्त्र या विज्ञान, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं कौन कौन से शब्द में ये लगा है। जैसे पहला है एरोलॉजी। एरोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर पर्यावरण का अध्ययन होता है जो, उसको कहा जाता है। एनिमोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ विंड, हवा की अध्ययन को कहते हैं। Anthropology study of human culture, मानव संस्कृति के अध्ययन को कहते हैं। एफनोलॉजी स्टडी ऑफ वेल्थ, धन के अध्ययन को कहते हैं। एपियोलॉजी स्टडी ऑफ बीज, मधुमक्खियों के अध्ययन को कहते हैं। आर्थ्रोलॉजी स्टडी ऑफ जॉइंट्स, जोड़ जो होते हैं हड्डियों के उनको अध्ययन को कहते हैं। Autology study of one self, अपनी स्वयं के अध्ययन को कहते हैं। बिब्लियोलॉजी माने पुस्तक के अध्ययन को कहते हैं। ब्रोमेटोलॉजी स्टडी ऑफ फूड, भोजन के अध्ययन को कहते हैं। कार्पोलॉजी स्टडी ऑफ फ्रूट्स, फलों के अध्ययन को कहते हैं। Cetology study of dolphins and whales, dolphin और व्हेल्स के अध्ययन को कहते हैं। कॉस्मोलॉजी स्टडी ऑफ यूनिवर्स, पूरे ब्रह्मांड के अध्ययन को कहते हैं। Cryptology study of codes, codes जो होते हैं जिसे कोड से डिकोड किया जाता है कोई चीज, क्रिप्टोलॉजी कहलाता है। Demology study of human behaviour, human behaviour के अध्ययन को कहते हैं demology. Dendrology study of tree, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेड़ों के अध्ययन को डेंड्रोलॉजी कहा जाता है। Entomology study of insect life, माने छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों के अध्ययन को। Etymology study of origin and true meaning of word, किसी वर्ड की उत्पत्ति और इससे सब के अध्ययन को कहते हैं एटमोलॉजी। ग्रामेटोलॉजी माने study of systems of writing, writing के प्रणाली के अध्ययन को कहते हैं। होप्लोलॉजी स्टडी ऑफ वेपन्स, हथियार के अध्ययन को कहते हैं hoplology. Hypnology study of sleep, नींद के अध्ययन को हिप्नोलॉजी कहते हैं। इंडोलॉजी भारतीय इतिहास, साहित्य, दर्शन और culture, study of Indian history, literature, philosopher and culture को इंडोलॉजी कहते हैं। कैलोलॉजी स्टडी ऑफ ब्यूटी, सुंदरता के अध्ययन को कैलोलॉजी कहा जाता है। Mastology study of mammals, mammals स्तनधारियों के अध्ययन को कहते हैं mastology. Mythology study of myths या फेबल्स, कहानियां गाथाओं के अध्ययन को कहते हैं माइथोलॉजी। ओइनोलॉजी कहते हैं स्टडी ऑफ वाइन, शराब के अध्ययन को, मदिरा के अध्ययन को कहते हैं। Orology study of mountains, mountains के अध्ययन को कहते हैं। Oology, oology study of eggs, अंडों के अध्ययन को कहते हैं ऊलॉजी। पीडोलॉजी, पीडोलॉजी मतलब होता है पेडोलॉजी, स्टडी ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों के अध्ययन को कहते हैं। Penology, study of crime and punishment, अपराध और उसके दंड, जैसे पीनल कोड बनाए हुए इसी से, उसको कहते हैं penology. Study of crime and punishment, अपराध और दंड के अध्ययन को कहते हैं। फिलोलॉजी, फिलोलॉजी माने study of ancient text and historical linguistic, पुराने टेक्स्ट और उसके अध्ययन को कहते हैं, जो पुरानी किताबें होती हैं, टेक्स्ट रचनाएं होती हैं, philology. Seismology, study of earthquakes, भूकंप के अध्ययन को कहते हैं seismology. Therology, study of wild animals, जंगली जानवरों के अध्ययन को वाइल्ड थेरोलॉजी कहते हैं, थेरोलॉजी। एक चीज और जानिए कि अगर इन सारे लॉजी में वाई को आई और एस टी लगा दिया जाए हटा के, तो व्यक्ति हो जाएगा जो इनका अध्ययन करता है। जैसे एक वर्ड लें इंडोलॉजी, इंडोलॉजी माने भारतीय सभ्यता संस्कृति का अध्ययन करने, इंडोलॉजिस्ट। अब इंडोलॉजिस्ट I S T लग गया, वाई को आई में बदल के I S T लगा दिया गया। तो इंडोलॉजिस्ट का मतलब होता है वह व्यक्ति जो भारत के संस्कृति, सभ्यता और इतिहास का अध्ययन करता है, उसको इंडोलॉजिस्ट कहते हैं। तो I S T लगाने से वो पर्टिकुलर पर्सन हो जाएगा, अगर नहीं लगाएंगे तो ये सब स्टडी है, ठीक है। एक साइंस है और एक ये क्षेत्र है पढ़ाई का, नॉलेज का, इसको आप जानते रहिएगा। तो ये सब है, बहुत इंपॉर्टेंट है इनको जानना, वेरी इंपॉर्टेंट है लॉजी, जो ग्रीक के लोगोस से बना हुआ है, स्टडी वर्ड या साइंस इसका मतलब होता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। आज 32 मैंने लॉजी से रिलेटेड वर्ड को बनाया जो लॉजी से बने हुए हैं, और लॉजी एक प्रकार का Suffix है, अंडरस्टैंड, इसको आप जानते रहिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है ये, very important for you all, thank you. और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सारी लॉजीज आप पढ़ते रहिए, आपके सारे कंपटीशन और एकेडमिक एग्जाम में ये सब आते रहते हैं। इसी के साथ वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, आप इसको देख लीजिए। Thank you.